हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। बात कर रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग एपिसोड के बारे में, क्योंकि सीरियल से लेकर यहां पर जो है कई सारी तस्वीरें सेट से आउट हो रही है एंड सभी लोगों को जो है वो मोमेंट देखने को मिल रहा है जिसका सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। जी हां, सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल है जहां पर सवी और ईशान जो है दूल्हा दुल्हन की ड्रेस में नजर आ रहे हैं और साथ में शायद डांस करते हुए या फिर फेरे लेते हुए नजर आ रहे हैं। अब इन तस्वीरों को देखने के बाद जो है सभी लोगों का सवाल यह है कि क्या सवी और ईशान की शादी हो रही है, क्या यहां पर शक्ति अरोरा अपने लास्ट डे शूट पर कुछ ऐसी यादें हमको देकर जाने वाले हैं जहां पर हम लोगों को काफी ज्यादा पॉजिटिव एनर्जी मिले सीरियल को आगे देखने के लिए। हालांकि दोस्तों इतनी ज्यादा अपडेट्स आ चुकी है कि लोगों ने कंफर्म मान लिया है कि शक्ति अरोरा 18 तारीख के बाद हमें सीरियल में नजर नहीं आएंगे, या फिर ये कहें कि 18 को उनका लास्ट डे का शूट होगा और उसके बाद वो हमें नजर नहीं आएंगे। अब चलिए सबसे पहले तो आपको बताते हैं इस वायरल तस्वीर की सच्चाई की आखिरकार सच क्या है और आखिरकार यहां पर सवी और ईशान की शादी हो रही है यहां पर या फिर कुछ और माजरा है। अब देखो यहां पर तमाम अपडेट्स की माने तो आपने यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस अब तक इसके बारे में देख लिए होंगे, तो आप सभी को बता दूं कि यहां पर सभी लोग इसको लेकर यह कह रहे हैं कि ये शादी का सीन है, यहां तक कि हर एक बड़े चैनल ने इसके बारे में ही बताया है। पर मैं आपको बताता हूं इससे जुड़े एक न्यू अपडेट जो कि अब लगातार प्राप्त हो रही है और वो कुछ ऐसी है यहां पर कि ये शादी नहीं है, ना ही कोई फेरे है, ना ही कुछ और, बल्कि ये भोसले इंस्टीट्यूशन का कल्चरल प्रोग्राम है जहां पर सवी और ईशान साथ में नजर आने वाले हैं। अब यहां पर एक बार फिर से सीरियल के मेकर्स ने जो है भोसले इंस्टीट्यूशन की कहानी शुरू कर दी है, क्योंकि I think वो लोग चाहते हैं कि कहानी में लीप आए, लेकिन उससे पहले कुछ ऐसा पॉजिटिव हम सीरियल में दिखा दें कि यहां पर लोग बाग जो है वो उदास ना हो और कहीं ना कहीं पर सीरियल को क्विट ना कर दें। अब ऐसे में यहां पर I think serial के मेकर्स कल्चरल फेस्ट दिखाते हुए सीरियल के अंदर नजर आ सकते हैं। हालांकि इस बीच में एग्जाम कहां गया, बाकी सारी चीजें कहां गई, इसके बारे में पूछेंगे सीरियल के मेकर्स से तो हमें ठेंगा ही दिखाएंगे, क्योंकि अक्सर लॉजिक की बातें सीरियल के मेकर्स भूल जाते हैं। अब यहां पर यह बात है कि कल्चरल फेस्ट है तो वहां पर सवी और ईशान आखिरकार क्या कर रहे हैं, वो भी सवी लहंगे में क्या कर रही है और ईशान यहां शेरवानी में क्या कर रहा है, क्योंकि तस्वीर में कुछ ऐसी चीजें नजर आ रही है। हालांकि मैंने कम्युनिटी में पोस्ट कर दी है वो तस्वीर, आप लोग देख सकते हैं वहां जाकर। तो ऐसे में दोस्तों यहां पर आप सभी को बता दूं कि हो सकता है कि सीरियल के मेकर्स कुछ डिफरेंट यहां पर प्लान कर रहे हों, क्योंकि रीवा और ईशान की शादी काफी ज्यादा सीरियल के अंदर कंट्रोवर्शियल रही है और यहां पर अगर सीरियल के जो मेकर्स है वो चाहते हैं कि सवी और ईशान को एक दिखाना है तो वो यही सीन दिखाना चाहेंगे लास्ट में जाकर तो कि सवी और ईशान फाइनली सभी के सामने एक हो चुके हैं और भोसले इंस्टीट्यूशन से बेहतर जगह भला कौन सी हो सकती है। तो यहां पर होपफुली हमें सीन नजर आ सकता है कि पूरी कॉलेज के सामने सवी और ईशान का लव कन्फेशन हमें देखने को मिल जाए, या फिर बहुत सारे अपडेट्स ऐसी भी है कि ये एक ड्रीम सीक्वेंस हो सकता है जहां पर रीवा और ईशान साथ में नजर आ रहे हों, लेकिन ईशान की सपनों में सवी हो और सपने सवी के सपनों में ईशान उसके साथ डांस कर रहा हो। लेकिन अब आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सीरियल के मेकर्स अगर लास्ट एपिसोड का शूट कर रहे हैं तो वो इमेजिनेशन का सीन नहीं दिखाएंगे, बल्कि अब आप यही कहें कि सीरियल को आने वाले एपिसोड तो आपके लिए गोल्डन एपिसोड होने वाले हैं, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि सीरियल के मेकर्स अगर Shakti अरोरा को विदाई दे रहे हैं तो वो बहुत पॉजिटिव ऊर्जा के साथ, बहुत पॉजिटिविटी के साथ, बहुत ही पॉजिटिव सीन के साथ ही देंगे डेफिनेटली। और यहां पर इस तरीके का हमें सीन देखने को मिल सकता है। अब इस कल्चरल फेस्ट के अंदर सीरियल के मेकर्स क्या दिखाना चाहते हैं, क्योंकि काफी अच्छे से सेट वेट तैयार किया है मेकर्स ने, काफी अच्छी तैयारियां चल रही है। भंवर और भंवर पाटिल यहां पर सीरियल के अंदर मौजूद है और वो किस तरीके से इस कल्चरल फेस्ट में हमें नजर आता है देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। वेल, दोस्तों यहां पर फिलहाल सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये चल रहा है कि ये कल्चरल फेस्ट है यहां पर, क्योंकि मुझे तो कल्चरल फेस्ट दिख रहा है, क्योंकि भोसले इंस्टीट्यूशन के अंदर अगर तैयारियां चल रही है तो डेफिनेटली कल्चरल फेस्ट ही होगा। न्यू अपडेट्स भी कुछ ऐसी आ रही है कि कल्चरल फेस्ट है, क्योंकि भोसले परिवार वाले भला इंस्टीट्यूशन के अंदर शादी क्यों ही कराएंगे और आखिरकार इंस्टीट्यूशन के अंदर प्रोफेसर और प्रोफेसर की प्रोफेसर की शादी आपस में कराई जाए तो बच्चों पर भला क्या मैसेज जाएगा कि प्रोफेसर शादियों पे शादी किए जा रहा है, डिवोर्स अभी हुआ दो चार दिन पहले और प्रोफेसर फिर से शादी कर रहा है। और अगर ये सारी चीजें वो दिखाते हैं तो वाकई में भोसले इंस्टीट्यूशन की बदनामी तो काफी ज्यादा हो जाएगी। लेकिन अब यहां पर न्यू अपडेट जो है वो खुश कर देने वाली है कि Savi और ईशान फाइनली एक होते हुए नजर आएंगे। एंड बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि अपडेट आ रही है रजत भैया एंड प्रोमो वगैरह आ रहे हैं कि यहां पर हितेश भारद्वाज और bhavika sharma ने जो है वो शूटिंग शुरू कर दी है और प्रोमो वो लोग शूट कर रहे हैं, इसमें आखिरकार कितनी सच्चाई है। तो देखो यहाँ पर हितेश भारद्वाज को लेकर है ना अभी तक ऑफिशियली कंफर्मेशन जो है मैं तो आपको नहीं दे पाऊंगा, भले ही बाकी सारे चैनल फुल दावे के साथ ये कह रहे हैं कि हाँ ये वो आ गए हैं, प्रोमो शूट हो गया है, सब एग्जिट कर रहे हैं वगैरह वगैरह, काफ़ी सारी चीज़ें चल रही है। पर जब तक यहाँ पर कोई तस्वीर बाहर नहीं आ जाती है, हमें यहाँ शूट के कुछ आउटपुट नहीं मिल जाते हैं, तब तक इन चीज़ों पर कंफर्मेशन देना जो है देखिए गलत ही होगा। ऑल ओवर दोस्तों आप लोग मुझे बताइए कि कॉलेज में होने वाले कल्चरल फेस्ट के लिए, Savi Ishan के रोमांस के लिए एंड पॉजिटिव एंडिंग के लिए आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। कोई भी सवाल शेयर कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर लिंक डिस्क्रिप्शन में यूजर नेम नजर आ ही रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।